Hello everyone, welcome back to G CHEMISTRY। और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही बेसिक सा टॉपिक जिसका नाम है AROMATICITY। और ये आपके बेसिक क्लासेस में भी इम्पोर्टेंट होता है, B S C, M S C, I I T G main advance और आपका I I T JAM, CSIR NET वगैरह सब में इसके क्वेश्चन आते हैं। तो आज इसको हम डिस्कस करेंगे AROMATICITY को, और साथ में इसके साथ हम डिस्कस करेंगे एंटी AROMATICITY, दोनों को साथ साथ डिस्कस करेंगे। तो देखिए, एरोमेटिक होने के लिए कुछ कंडीशन होती है, उनको हम देख लेते हैं कि वो कंडीशन क्या-क्या होती है। देखिए, एरोमेटिक होने के लिए किसी कंपाउंड को जो सबसे पहली कंडीशन है कि हमारा जो कंपाउंड है वो साइक्लिक होना चाहिए। दूसरी जो कंडीशन है कि वो प्रॉपर कॉन्जुगेशन उसके अंदर होनी चाहिए। कॉन्जुगेशन बोले तो double single double single alternate bond वहाँ पे होने चाहिए। Each carbon S P two hybridise होना चाहिए या फिर बोले तो वो प्लेनर होना चाहिए। और ये four n plus two pi electron rule को फॉलो करना चाहिए, जिनको बोलते हैं हकल रूल। ये रूल होता है हमारा Huckel rule. This rule is called Huckel rule. इसके अंदर जो एन होता है, एन कोई इंटीजर होता है जिसकी वैल्यू 0 1 2 3 कुछ भी हो सकती है। तो किसी भी कंपाउंड को एरोमेटिक होने के लिए चार कंडीशन सेटिस्फाई करना बहुत ही ज़रूरी है कि कंपाउंड हमारा साइक्लिक होना चाहिए, कंप्लीटली कॉन्जुगेटेड होना चाहिए, each carbon S P two hybridise होना चाहिए और वो four n plus two pi electron को फॉलो करना चाहिए। अगर हम बात करें एंटी AROMATICITY की, तो देखिए तीन कंडीशन जो स्टार्टिंग वाली है वो रहती है सेम, और जो फोर्थ कंडीशन है वहाँ पे चेंज आता है। देखिए एरोमेटिक में था फोर एन प्लस टू, लेकिन यहाँ पे हो जाता है four n pi electron system. तो जो कंपाउंड इस कंडीशन को सेटिस्फाई ना करके इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे वो हो जाएगा हमारा एंटी एरोमेटिक। और यहाँ पे याद, ध्यान रखेंगे कि जो एन की वैल्यू होती है जीरो से स्टार्ट नहीं होती है, यहाँ पे वन से स्टार्ट होती है। तो याद रखेंगे कि एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक में पहली तीन कंडीशन क्या है, सेम है, लेकिन फोर्थ कंडीशन चेंज हो जाती है, हकल रूल चेंज हो जाता है कि एरोमेटिक के लिए होता है four n plus two pi electron, but anti aromatic के लिए हो जाता है four n pi electron rule. N की वैल्यू कोई भी इंटीजर होती है 0 1 2 3 four aromatic and, uh, four anti aromatic, n is equal to 1 2 3। अब कोई एग्जांपल शुरू कर लेते हैं। देखिए सबसे पहली कंडीशन है साइक्लिक। फॉर एग्जांपल हमने ये ले लिया है, but this compound is not cycle, this is acyclic, this is acyclic. तो ये क्या होगा, ये कभी भी एरोमेटिक नहीं हो सकता, ना ही ये एंटी एरोमेटिक होगा, ना तो ये एरोमेटिक होगा ना ही ये एंटी एरोमेटिक होगा। उसके लिए सबसे पहली कंडीशन है कि जो हमारा कंपाउंड है वो क्या होना चाहिए, साइकिल होना चाहिए, cycle like this, this is cyclic. फिर बोलता है कॉन्जुगेशन, आपका स्ट्रक्चर ऐसा ना हो कि, अ, यहाँ पे देखिए double bond single single single, ऐसा स्ट्रक्चर प्रॉपर कॉन्जुगेशन में नहीं माना जाता है। प्रॉपर कॉन्जुगेशन ये होता है कि अल्टरनेशन डबल सिंगल बॉन्ड जिसके अंदर होते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डबल सिंगल डबल सिंगल, यहाँ पे क्या है प्रॉपर कॉन्जुगेशन है।
तीसरी कंडीशन क्या है कि four n plus two pi electron को ये फॉलो करना चाहिए। तो four n plus two pi electron के लिए देख लेते हैं। देखिए इसके लिए एक पाई एक डबल बॉन्ड के लिए, एक पाई या फिर डबल बॉन्ड के लिए टू इलेक्ट्रॉन कम काउंट करेंगे। तो इसके लिए देखिए दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे हैं, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, टोटल हो गए हमारे फोर पाई इलेक्ट्रॉन। ये हमारे टोटल फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो गए हैं। अगर हम इस पे four n plus two rule को अप्लाई करके देखें, देखिए एन की वैल्यू स्टार्टिंग में मैं रखता हूँ जीरो, तो जैसे ही मैं जीरो रखूँगा ये वैल्यू हो जाएगी जीरो और हमारे पास आएगा टू पाई। अगर मैं एन is equal to one रखता हूँ तो देखिए यहाँ पे वन हो जाएगा, तो यहाँ पे four plus two six pi आएगा। तो हमने देखा जैसे ही मैंने जीरो रखा तो आया मेरे पास टू पाई, जैसे मैंने वन रखा तो मेरे पास आया सिक्स पाई, लेकिन ये फोर पाई नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये कंपाउंड एरोमेटिक नहीं है। अगर मैं इसी कंपाउंड को इसमें देखूं four n pi, four n pi electron में, तो देखिए जैसे ही मैं फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन में एन is equal to one रखूँगा तो ये आएगा हमारा फोर पाई। इसको हम डिटेल में भी और एग्जाम्पल से समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये एरोमेटिक वाली कंडीशन तो फॉलो नहीं कर रहा था, लेकिन एंटी एरोमेटिक वाली कंडीशन फॉलो कर रहा है। इसका मतलब जो हमारा ये कंपाउंड है वो क्या है, हमारा एंटी एरोमेटिक है। चलिए इसको बेसिकली हम कुछ एग्जांपल से इसको स्टार्ट करते हैं, फिर इसको डिटेल में समझेंगे। तो हम सबसे पहले सबसे छोटी रिंग, सबसे छोटी जो रिंग होती है वो होती है हमारी साइक्लोप्रोपेन, उससे स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए साइक्लोप्रोपेन को देख लेते हैं। This is cyclopropane और इसके अंदर मैंने लगाया एक डबल बॉन्ड। तो यहाँ पे देखिए डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और इधर भी क्या है सिंगल बॉन्ड है, इसलिए ये अल्टरनेशन में नहीं है, ये प्रॉपर कॉन्जुगेशन में नहीं है, इसलिए ये एरोमेटिक या फिर नॉन एरोमेटिक नहीं है, या सॉरी एरोमेटिक या एंटी एरोमेटिक नहीं है, ये नॉन एरोमेटिक होता है। ये नॉन एरोमेटिक होता है। नॉन एरोमेटिक को हम अगली, अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे कि नॉन एरोमेटिक क्या होते हैं, होमो एरोमेटिक क्या होते हैं। तो चलिए अब इसके ऊपर लगा देते हैं एक पॉजिटिव चार्ज, इसको बोलते हैं साइक्लो प्रोपाइल कैटायन। तो देखिए यहाँ पे जहाँ पे आपका कैटायन होता है, जिस कार्बन के ऊपर कैटायन होता है वो कार्बन हमेशा एस पी टू हाइब्रिडाइज होता है, क्योंकि ये प्लेनर स्ट्रक्चर होता है। तो जहाँ पे भी कार्बन के ऊपर होगा पॉजिटिव चार्ज वो एस पी टू हाइब्रिडाइज हो जाएगा। और आप जब इनऑर्गेनिक में हाइब्रिडाइजेशन पढ़ रहे होंगे तो एस पी टू जिसकी भी हाइब्रिडाइजेशन होती है वो प्लेनर स्ट्रक्चर होता है।
वो क्या होता है आपका प्लेनर स्ट्रक्चर होता है। तो देखिए स्ट्रक्चर हमारा सबसे पहले कंडीशन क्या है, साइक्लिक, ये साइक्लिक है। कॉन्जुगेशन देखा डबल, यहाँ पे सिंगल है, लेकिन यहाँ पे क्या है पॉजिटिव चार्ज जो होता है ये रेजोनेंस में पार्ट लेता है। जैसे ही इधर जाएगा, जैसे ही बॉन्ड इधर शिफ्ट होएगा तो देखिए क्या होगा, जैसे ही बॉन्ड इधर शिफ्ट हुआ तो बॉन्ड आ गया है यहाँ पे और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ से शिफ्ट हुई है तो यहाँ पे आ गया हमारा पॉजिटिव चार्ज। ऐसे ही रेजोनेंस में चलता रहेगा, जब ये इधर जाएगा तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये क्या है, कंप्लीट रेजोनेंस है। ये क्या है हमारा कंप्लीट रेजोनेंस में है। तो ये कंप्लीट क्या है, कॉन्जुगेशन में भी है। अभी मैंने बताया कि अगर पॉजिटिव चार्ज होता है तो क्या होता है, एस पी टू होता है, इसलिए क्या हो जाएगा, प्लेनर हो जाएगा। इसलिए इसका कोई भी कार्बन हम देखें तो वो क्या है, एस पी टू है। ये सब क्या है, एस पी टू है। तो हमारी तीन कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई। हम चौथी को कंडीशन को लगा के देखते हैं कि जो फोर्थ कंडीशन है वो कौन से रूल को फॉलो करेंगे। तो, अ, four N plus two pi electron लिख लेते हैं और एंटी एरोमेटिक वाला भी लिख लेते हैं, four pi four N pi electron. तो देखिए इसके अंदर एक ही डबल बॉन्ड है, इसलिए मैंने बताया एक डबल बॉन्ड के लिए, एक डबल बॉन्ड के लिए टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम होते हैं, अ, टू पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर डबल बॉन्ड होंगे तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो यहाँ पे है टू पाई इलेक्ट्रॉन। तो अगर मैं यहाँ पे एन is equal to रख देता हूँ जीरो, इस कंडीशन में अगर मैं रखता हूँ एन is equal to zero, तो देखिए ये वैल्यू हो जाएगी जीरो और हमारे पास बचेगा टू पाई। एंटी एरोमेटिक के लिए हम कभी भी जीरो को स्टार्ट नहीं कर सकते, इसके लिए जो, अ, इसलिए हम देख सकते हैं कि जो एंटी एरोमेटिक के लिए मिनिमम जो वैल्यू आएगी, अगर ये यहाँ पे वन भी रखें तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन ही आती है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि ये जो हमारा, अ, साइक्लिक स्ट्रक्चर है ये क्या कर रहा है, इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है। इसका मतलब जो हमारा साइक्लोप्रोपेन केटायन है ये क्या है, हमारा एरोमेटिक है। This is aromatic. ये क्या है हमारा एरोमेटिक है। ये सबसे छोटी रिंग को हमने लिया था साइक्लोप्रोपेन केटायन को। अगर इसी की जगह हम एनायन ले लें, इसी की जगह हम क्या ले लें, एनायन ले लेंगे। देखिए इसकी जगह अगर हम एनायन ले लेते हैं तो देखिए एक नेगेटिव चार्ज के लिए टू पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं और टू पाई इलेक्ट्रॉन इस डबल बॉन्ड के लिए हैं, तो जो टोटल पाई इलेक्ट्रॉन है वो आपके हो जाते हैं फोर पाई इलेक्ट्रॉन। और ये फोर पाई इलेक्ट्रॉन किसको फॉलो करते हैं, एंटी एरोमेटिक वाले रूल को। तो जो आपका साइक्लोप्रोपाइल एनायन होता है वो क्या होता है हमारा एंटी एरोमेटिक।
देखिए पहली कंडीशन है साइक्लिक, ये साइक्लिक है। कॉन्जुगेशन में क्या है कि ये, अ, नेगेटिव चार्ज इधर ट्रांसफ़र होगा तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगी, जिससे स्ट्रक्चर बनेगा यहाँ पे नेगेटिव चार्ज और यहाँ पे आएगा डबल बॉन्ड, जिससे क्या है अ, हमारी कॉन्जुगेशन कंटिन्यू है, जिसके के कारण क्या होगा, each carbon S P two hybridise ही रहेगा। अब हम आते हैं इससे नेक्स्ट मेंबर रिंग पे, फोर मेंबर रिंग पे। तो देखिए फोर मेंबर रिंग पे अगर हम देखें, this is four member ring. अगर इसमें देखें एक टू पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, एक टू पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ है, क्योंकि एक डबल बॉन्ड के लिए टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम होते हैं, तो दो डबल बॉन्ड के लिए हो जाएंगे फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, तो टोटल क्या हो गए फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम। और ये कंडीशन कहाँ सेटिस्फाई हुई थी, यहाँ पे। सबसे पहले देखेंगे साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन में भी है, कॉन्जुगेशन में सिंगल डबल सिंगल डबल, और इसके बाद क्या है each carbon S P two hybridise भी है, इसलिए क्या है एंटी एरोमेटिक है, क्योंकि ये फॉलो कर रहा है फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम को। अब हम इससे आगे जाएंगे, इससे जो अगला है, अगर मैं इसके ऊपर क्या करूं, दो पॉजिटिव चार्ज लगा देता हूं। अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, टू पॉजिटिव चार्ज लगा दूंगा, तो देखिए यहाँ पे प्रॉपर कॉन्जुगेशन है। अगर ये इधर जाएगा तो आपका पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर ये इधर बॉन्ड शिफ्ट होगा तो पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, पूरी रिंग के अंदर क्या लोकलाइज होता, डीलोकलाइज होता रहेगा, जिसके कारण क्या हो जाएगा, कंप्लीटली प्लेनर, प्लेनर हो जाएगा, each carbon S P two hybridise हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका एरोमेटिक, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम ही है, इसलिए क्या हो जाता है आपका एरोमेटिक। अब बात कर लेते हैं बेंजीन के बारे में। बेंजीन बहुत ही फेमस एग्जांपल है, तो बेंजीन के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ये क्या होती है, एरोमेटिक होती है। तो चलिए देखिए कैसे एरोमेटिक होती है। ये आपकी है बेंजीन। तो इसके अंदर देखिए सबसे पहली कंडीशन ये साइक्लिक है, दूसरी बात इसके अंदर प्रॉपर कॉन्जुगेशन है, सिंगल डबल सिंगल डबल यहाँ पे बॉन्ड है, तो ये प्रो-, अ, प्रॉपर कॉन्जुगेशन में भी है। अगर आपका सिंगल बॉन्ड कहीं पे होता है, सिंगल बॉन्ड होगा तो वहाँ पे हमेशा एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है, लेकिन कोई चार्ज वहाँ पे नहीं होना चाहिए। अगर आपको कोई सिंगल बॉन्ड है और उसके ऊपर कार्बन के ऊपर कोई चार्ज नहीं है, ना ही नेगेटिव ना ही पॉजिटिव, तो वो कार्बन हमारा एस पी थ्री हाइब्रिडाइज हो जाता है। अगर आपका डबल बॉन्ड है अगर डबल बॉन्ड है तो आपका हमेशा ही एस पी टू हाइब्रिडाइज होगा। डबल बॉन्ड को हमेशा याद रखेंगे वो क्या होगा, एस पी टू हाइब्रिडाइज होगा कार्बन। तो देखिए यहाँ पे हर कार्बन एस पी टू हाइब्रिडाइज है क्योंकि हर जगह पे एक डबल बॉन्ड है, हर कार्बन कनेक्टेड है एक डबल बॉन्ड से, तो इसलिए each carbon is S P two hybridise. अब इसमें लगा के देखते हैं, देखिए इसमें है टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है, टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है और टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है, तो जो टोटल हो गया वो हो गया सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम। इसको हम अगर इस फॉर्मूले में रखेंगे फोर एन प्लस टू में, four N plus two pi electron में रखेंगे, अगर मैं एन की वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पे वन, एन की वैल्यू रखता हूँ वन, तो हमारा हो जाएगा four plus two pi electron is equal to six electron, six pi electron. लेकिन उसमें ये नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे अगर इंटीजर रखेंगे वन तो आएगा फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, टू रखेंगे तो एट पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम चला जाएगा। इसलिए जो हमारी बेंजीन होती है वह इन सभी कंडीशन को सेटिस्फाई करती है, इसलिए क्या है, एरोमेटिक है। अगर हम बात करें पिरिडीन की, पायरिडीन को देख लेते हैं, दिस इज पायरिडीन, और इस पायरिडीन के पास क्या होता है, एक लोन पेयर होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो अगर हम देखें टोटल पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखें तो टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है, टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है और टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम यहाँ पे है। ये यहाँ पे एक लोन पेयर है, it is a lone pair and lone pair count as a two pi electron system, two pi electron system. But ये जो आपका लोन पेयर है ये रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होता है, इसको बोलते हैं इनर्ट पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो कि कॉन्जुगेशन में पार्ट नहीं ले रहा है। तो रिंग के अंदर जो टोटल पाई इलेक्ट्रॉन है वो अभी भी क्या है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन ही है, इसलिए क्या हो जाता है, अ, जो हमारी पिरिडीन होती है वो भी क्या हो जाता है, एरोमेटिक ही हो जाता है। तो ये सब था हमारे AROMATICITY और एंटी AROMATICITY के बारे में। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। ये सब कंडीशन है एरोमेटिक के लिए और ये सब कंडीशन है एंटी एरोमेटिक के लिए। और इससे अगली वीडियो हम डिस्कस करेंगे नॉन एरोमेटिक, होमो एरोमेटिक चीज़ें और फ्यूज रिंग के बारे में हम डिस्कस करेंगे, एनुलिन्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching and if you like this video please share and subscribe my channel. Thank you.